Welcome back to Aroma Bake Equipments. तो आज मैं लेके आया हूं वो सारी बातें लेकर जो कोई भी नहीं बताता है Bakery Machine को लेकर। सो, अब मैं बात करने वाला हूं, खैर इसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करेंगे। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि मार्केट में महंगी मशीन और सस्ती मशीन अवेलेबल है, तो उसमें क्या डिफरेंस है जो वो सस्ती है और महंगी मशीन महंगी है। तो आज हम इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेयर पार्ट्स रखे हुए सारे, तो इनमें डिफरेंस क्या होता है मैं बताता हूँ। ये हमारे पास सामने two deck four tray gas deck oven, ये जो गैस Deck Oven है, और ये गेट हो गया, ये टेम्परेचर मीटर हो गया, ये टाइमर हो गया, ऑन ऑफ स्विच हो गया, और इसी के पीछे लगते हैं इंस्ट्रूमेंट जो यहाँ पे ऊपर मैंने रखे हैं, जो कि मैं आपको दिखा देता हूं। ये सारे स्पेयर पार्ट्स जो कि काम करता है आपके ओवन को रन करता है, चलाने में हेल्प करता है। अब क्या ये फैन मतलब हवा, मतलब ताकि जो बर्नर है इसमें गैस जो है यहां से लॉन्ग ट्रांसफर हो, राइट, लॉन्ग ट्रांसफर हो ताकि ये हर जगह जल सके। तो इसके लिए यूज होता है हमारा ब्लोअर। और ये जो सोनेट वॉल्व देख रहे हैं आप, यानी ये यानी ये पार्ट किसको कहते हैं, गैस सोनेट वॉल्व। अब ये क्या होता है, यहां से गैस पास होता है, जब करंट मिलता है, जब कमांड मिलता है तो ये पास करता है, ऑन होता है और गैस सप्लाई देने लग जाता है। उसके बाद यहां पे आपने देखा गैस सप्लाई ब्लोअर अंदर तक गया। अब आता है हमारा मेन पार्ट कंट्रोलर। सो सबसे मेन पार्ट ये पार्ट होता है, वो देखा होगा मार्केट में, बट अब इस सब में क्या आता है, अलग-अलग क्वालिटी आती है। तो अलग-अलग क्वालिटी कैसे आती है, तो देखो गाइस क्या होता है, लोग महंगा और सस्ता करके तो बेच देते हैं। पहली चीज महंगा और सस्ता इसलिए होता है कि पहली चीज तो बिल्ड क्वालिटी, ये सारा एसएस में है। लोग क्या कहते हैं, भाई हमारा भी एसएस में है, बट मोस्टली लोगों का फ्रंट एसएस होता है, बैक साइड में एसएस नहीं होता है, जीआई होता है। हाँ, कुछ लोगों ने एसएस का लेकर आने लग गए हैं, बट उसमें एसएस की क्वालिटी डिफरेंस होती है, गेज डिफरेंस होता है, तो उनमें भी रेट का गेम हो जाता है कि चलो कॉस्ट कटिंग कर ली जाए। अब आते हैं हम मेन मुद्दे पे, ये सारे स्पेयर पार्ट। पहली चीज, ये किस, बहुत से लोग रखते ही नहीं है और वो अवेलेबिलिटी करवा ही नहीं पाते हैं, या वो जिससे भी लेते हैं, मतलब third party you know traders, बहुत सारे ट्रेडर्स होते हैं, वो जिससे भी लेते हैं वो आगे से वो उनको सप्लाई नहीं मिल पाता, जिसके कारण कस्टमर सफर करता है। तो आज हम बात करेंगे इसी बारे में। सी, ये ब्लोअर, इसकी कैपेसिटी क्या है, फ्लक्चुएशन रेट क्या है। अब लोग सोचते हैं भाई ब्लोअर तो ब्लोअर होता है, नहीं, इसमें कॉपर का कॉइल है या नॉर्मल कॉइल है, इसमें जो वाइंडिंग हो रखी है वो किस टाइप की हो रखी है, कैपेसिटर किस हिसाब से है, इसका ब्लोअर का फैन थ्रो करने का मतलब जो एयर प्रेशर होता है वो किस हिसाब से थ्रो करा जाए, उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है, राइट। तो इसको ऐसे ही नहीं होता है कि हाँ कोई सा भी ब्लोअर चल जाएगा काम, मेन होता है कि वो क्या एयर जो है वो प्रॉपर थ्रो कर रहा है। तो हम लोग इसको अलग से डिजाइन करवाते हैं, ये हैवी ड्यूटी में होता है। तो ऑफकोर्स मार्केट में जो चीज ब्लोअर आपको सौ रुपए की है, राइट, अगर कोई डेढ़ सौ का बेच रहा है तो ऑफकोर्स उसमें वो चीज पता करो कि डेढ़ सौ का क्यों बेच रहा है, क्योंकि वो हैवी ड्यूटी है। अब लोग सोचते हैं कि यार कोई सा भी लगा लो, नहीं, वोल्टेज फ्लक्चुएशन का सबसे बड़ा गेम है वोल्टेज फ्लक्चुएशन का। अब कैसे, मैंने यहाँ पे देखो खोल रखा है, ये यहाँ पे मैंने डिब्बी खोल रखी है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। सो जो इसकी आईसी होती है ना, ये आईसी, ये क्या होता है, इनका एक रेंज होता है कि सपोज करो अगर लो वोल्टेज हुआ, वन लो, सपोज करो 220 वोल्टेज चाहिए होता है हर किसी को, बट किसी भी आइटम को चलाने के लिए, बट 160 मिलेगा अगर करंट, तो ये कुछ टाइम तक चलेगा, उसके बाद फूक जाएगा। वैसे ही अगर 220 के जगह 280 करंट आ गया, वोल्टेज हाई आ गया, तो भी ये फूक जाएगा। तब दोनों में मेन चीज क्या आता है ना, इसका ना रेशियो क्या है। देखिए आप स्टेबलाइजर मार्केट में लेने जाओगे ना तो देखना वो बोलेगा कि भैया आपको रेंज कौन सा चाहिए, आप कभी भी, तो वो रेंज के हिसाब से स्टेबलाइजर का रेट आपने देखा होगा, जो चीज 1800 में वही चीज 4000 की भी है, जो चीज 4000 की है वही चीज 8000 की भी है। तो क्यों है ये? इसलिए है क्योंकि उसमें क्वालिटी का डिफरेंस आता है और वो एक रेशियो मेंटेन करता है, राइट। तो सेम चीज है जो आपने देखा होगा चाइनीज ओवन में, उसमें क्या होता है, ये चीज सस्ती, मतलब सस्ती का मतलब कंपोनेंट्स उसके बहुत लोअर ग्रेड के लगाए जाते हैं ताकि वो सस्ती पड़ सके और मार्केट में वो बिक सके, जिसके कारण कस्टमर को अगेन भुगतना पड़ता है। तो ये तो पार्ट ये रहा, नया कैसा दिखता है मैं दिखा देता हूं, ये इस हिसाब से दिखता है और ये वोल्टेज जनरेट करता है, ये सेंसर है और इसमें अदर अदर पार्ट्स हैं। सी मैं बता देता हूं, एक ब्लोअर का है, एक गैस वाल्व का है, जो गैस कब छोड़ना है, कब रिलीज करना है, कब बंद करना है, इसका सारा काम है। इसी से ही मीटर, मीटर इसको कमांड देता है, ये आगे इंस्ट्रूमेंट को कमांड देते हैं। अब चलो जी, हमने यहां पे बात करी अपग्रेड चिप अपग्रेड करने के लिए, जो कि मैंने इसमें दिखाया। अब सेम चीज टेम्परेचर मीटर में भी होता है, इसके अंदर भी आईसी होती है, चिप्स होते हैं, जो कि एक टेम्परेचर फ्लक्चुएशन के कारण ये भी खराब हो जाता है। अब लोग सोचते हैं कि भाई सस्ता मिल रहा है, सस्ता इसलिए मिल रहा है भाई क्योंकि उसकी रेंज, यानी वो लोअर क्वालिटी में यूज किया गया है मीटर, टाइमर, जो आपका रेगुलेटर या बर्नर या ब्लोअर। अब मैं बर्नर की बात करता हूं, इसके बाद मैंने मीटर का बता दिया, ठीक है। टाइमर, सेम टाइमर, देखो मैं ये नीली चिप होती है, मैं दिखा देता हूं आपको, ये जो आप देख सकते हैं नीली चिप होती है, ये ये जो है इसकी आईसी खराब हो जाती है, उड़ जाता है, फूक जाता है। आपने टीवी वगैरह में भी देखा होगा बहुत जगह, राइट। और ये होता है आपका ट्रांसफार्मर जो कि इसको चलाने में हेल्प करता है, जो कन्वर्ट करता है वोल्टेज को। तो इस चीज को मेंटेन करना होता है, राइट। लोग क्या करते हैं, यहीं पे कॉम्प्रोमाइज करते हैं, जिसके कारण आपको मशीनें सस्ती पड़ती हैं और आपको लगता है कि अगला वाला महंगा दे रहा है। चलो इसके बाद बात करते हैं हम लोग जो सबसे चीज है, ये आप देख सकते हो, इसको आके अगर आपको देखना है तो मेरी फैक्ट्री, मेरे शोरूम आके देख सकते हो। ये आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा स्टेनलेस स्टील के साथ में है, एल्यूमिनाइज्ड बर्नर, राइट। और इसके होल्स जो हैं बिल्कुल बराबर, और ये कभी भी होल्स खराब नहीं होंगे क्योंकि स्टील में है और गर्म होके भी, हालांकि लोहे के भी खराब नहीं होते, बट लोहे का जो ये होल्स होता है ना वो चौड़ा हो जाता है, जिसके कारण आपको इस तरीके का, ये जो वीडियो दिखा रहा हूं, इस तरीके की बर्निंग फ्लेम देखने को मिलेगी। तो ये चीज जो हमारे, अब मैं दिखाता हूं जो लोग यूज करते हैं बर्नर, मैं वो दिखाता हूं आपको। अब जो सस्ती मशीनों में यूज होता है बर्नर, मैं वो दिखाता हूं आपको। तो ये है लोहे का, प्योर लोहे का बर्नर, आप देख सकते हो, क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे ना देखो आप, मैंने इसे ओपन नहीं किया है, खैर मैंने इसे चाइनीज ओवन में से निकाला है। अब जंग से ही पता लग रहा होगा, यहाँ से एंड तक देखो ये पूरा लोहे का बना हुआ है, राइट। अब लोग ये सेल करते हैं, सस्ता में बेचते हैं और फिर बोलते हैं कि भैया हमारा ओवन और उनका ओवन तो सेम है। तो भाई मार्केट में ना जब भी जाओ कुछ खरीदने के लिए तो आप ये जरूर चेक करो कि कौन सा बढ़िया मशीन है, कौन सा अच्छा मशीन है, कौन सा खराब मशीन है, जिसमें आपको डिफरेंस पता लग जाए। वो महंगा दे रहा है, वो सस्ता दे रहा है, इसकी कोई जरूरत नहीं है। जिसका जो रेट है वो उतने में ही बेचेगा। बट आप ये चीज देखो महंगा क्यों बेच रहे हैं, ये जरूर कंफर्म करने जाओ। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन आपको दे दी है। बाकी अब आ जाता है overall build quality, heat losses, gas कम कैसे खाएगा, अच्छे से baking कर रहा है कि नहीं कर रहा है, प्रॉपर baking है कि नहीं। इसके अलावा और भी आइटम आते हैं, after sale service, spare part मिलेगा कि नहीं मिलेगा। There lots of things. जब आप मशीन खरीदते हो सिर्फ स्पेयर पार्ट और इससे बिल्ड क्वालिटी के अलावा और भी चीजें मैटर करती हैं। बहुत सी कंपनियां आती हैं, दो साल चार साल चलती हैं, उसका फिर बंद हो जाती है। उसका चार साल के लिए मशीन थोड़ी चलाना है हमें, पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल तक। अब कंपनी ही एग्जिस्ट नहीं करेगी तो आप लोग क्या खरीदोगे। तो ये चीज भी ध्यान रखना पड़ता है। थोड़ा सा महंगा आपको हमेशा काम आएगा, बट थोड़ा सा सस्ता वो आपको हर बार रुलाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.